ਆਪੇ ਵੱਡਾ ਹੋਏਗਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਆਂਦਾ ਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ ਆਪੇ ਵੱਡਾ ਹੋਏਗਾ ਤੇ मिल जाएगा देख लो।
बड़ा क्या आ जाएगा। श्री चक्रपाणी महाराज की जय।
महाराज की जय।
हाँ, ये वीडियो नंबर चौदह द्वारा फलटण और द्वारावती लीला दर्शन है, वीडियो नंबर चौदह। अब इसमें लीला करेंगे नौ और दस। इसमें नौ नंबर लीला है रूप नायक के आवार में अवस्थान, यानी दादा के घर में रहना, और उसके बाद विवाहो स्वीकार, विवाह स्वीकार किया तो दो लीलाएं आएंगी। रूप नायक के आवार में अवस्थान लीला नंबर नौ। रूप नायक यानी दादा, जनक नायक के पिता, जहां पर अभी जन्म स्थान है उसको कहेंगे रूप नायक का आवार। सर्वज्ञ ने मणितले, सर्वामी श्री चक्रधर महाराज जी ने कहा, भाई जनक नायक के चक्रपाणी रावला, जनक नायक ने चक्रपाणी रावला पूर्वीला आवारा गेवनी आले, यानी अपने पुराने आवार में ले आए। यावर ब्रह्मचर्य व्रत, वेद मार्गदर्शन, ब्रह्म कर्म, ब्रह्म विद्या, विज्ञान कार्य अंगीकरिले। इस पर वापस आने पर, अपने बड़े होने पर उन्होंने क्या किया? ब्रह्मचर्य व्रत, वेद मार्गदर्शन, ब्रह्म कर्म यानी ब्राह्मणों के कर्म, ब्रह्म विद्या, विज्ञान का कार्य, ऐसी पांच चीजें श्री चक्रपाणी महाराज ने दस साल ग्यारह साल की उम्र में स्वीकार की। हम बारह साल मान लेते हैं एक प्रकार से। क्या क्या? ब्रह्मचर्य व्रत, वेद मार्ग का दर्शन, ब्रह्म कर्म यानी ब्राह्मणों के कर्म, ब्रह्म विद्या और विज्ञान कार्य, ऐसे पांच चीजों का अंगीकार किया श्री चक्रपाणी महाराज जी ने। गावातु क्रीड़ा अधिकुची आरंभिली, गांव में क्रीड़ा शुरू कर दी। गांव में अब ज्यादा घूमने लगे, ज्यादा घूमने फिरने लगे फलटण के अंदर। अधिकुची आरंभिली, गावातु क्रीड़ा अधिकुची यानी और भी ज्यादा क्रिया शुरू की। ऐसिया परी श्री चक्रपाणी रावला मुग्ध दशा पावली। इस प्रकार से श्री चक्रपाणी महाराज जी ने तरुण अवस्था में आ गए, यानी सोलह साल के हो गए। चौदह साल बोलिए आप, ठीक है, चौदह पंद्रह साल की मान लेते हैं हम, तरुण अवस्था में आ गए। हाँ, गौर वर्ण सुंदर मूर्ति, जो मूर्ति थी वह गौर वर्ण की हो गई। बत्तीस लक्षण अन्वित पूर्ण, बत्तीस लक्षणों से युक्त श्री चक्रपाणी महाराज जी की मूर्ति थी। ऐसे देखो नी लोग कन्या द्याव्या येती, ऐसे देखकर लोग अपनी बेटी के रिश्ता लेकर आते थे कि हमारी बेटी आप ले लो, इससे शादी कर लो आप। आन मणती और कहते, आहो जनक नायको पुत्र विवाह का ना करा। अरे जनक नायक जी बेटे की शादी क्यों नहीं करते आप, बेटे का विवाह क्यों नहीं कर रहे आप, लगन काबर करत नहीं तुम्हें।
क्यों नहीं?
की जताए माँ परिपुत्रा मनोवृत्ति नाही। जनकनाथ जी कहते करेंगे पर बेटे की प्रवृत्ति नहीं है।
नहीं।
ब्रह्मचर्य व्रत धरिले असे, और ब्रह्मचर्य का व्रत धारण किया है। अन शास्त्रीत्र पुत्रे बिन कुलहीन बोलिले असे तरी कैसे करावे, और शास्त्रों में पुत्र के बिना कुलहीन कहा है तो कैसे करूं, कुछ समझ में नहीं आ रहा। अब जनक नायक जी को पड़ गया कि बेटा तो हो गया, पर बेटा कहता अब मैंने आगे शादी नहीं करनी, अब और फिक्र पड़ गई।
शादी नहीं करनी।
पहले अपने ही बेटा नहीं होता था, अब बेटा हुआ पंद्रह सोलह साल का हो गया शादी के लायक, वो कह रहा है जी मैंने तो ब्रह्मचर्य व्रत करना है, मैंने शादी नहीं करनी, अब हमारा कुलहीन होगा, कुल हमारा खत्म हो जाएगा। हमारे को भी कहते थे शादी कर लो, संन्यास मत लो, अनुसरण मत लो, हमारे कुल का क्या होगा। तब भी फिक्र थी, आज भी लोगों को फिक्र है, पता नहीं कौन सा कुल चलाना है, हमारे को तो समझ ही नहीं आ रही। ऐसे परी बहुते वर्ष लौट ली, ऐसे करते करते बहुत साल बीत गए। तब जना आग्रहाची थोरची दाठी उठैली, तब जनों में पब्लिक में आग्रह की बहुत ज्यादा लोग बोलने लगे। आन सोलह वर्षे भर ली, और चक्रपाणी महाराज सोलह साल के हो गए। ऐसे वारित वारिता पिते नी चाकना जावुनी वाड़ निश्चय करुनी आले। ऐसे मना करते करते भी चक्रपाणी महाराज के पिता चाकन यानी अपने नाना उधर उनके ससुराल में जाकर शादी पक्की कर कर आ गए। अन अल्पेची काले तिथि निश्चय होवुनी चाकना विवाह स्वीकार वस्त्र अलंकारे सी संपूर्ण सिद्धता झाली। और थोड़ी देर में ही तिथि पक्की हो गई और चाकन में जाकर तारीख शादी पक्की कर दी, सब कुछ खरीद कर शादी की तैयारी कर ली। अब तो शादी करनी ही पड़ेगी बेटा तुम्हारे को।
बिना पूछे ही चक्रपाणी
हाँ, उन्होंने मना किया कि मैंने नहीं करनी। अब आज भी हमने देखे बड़े केसेस, वो कह रहे हैं हम शादी पक्की कर रहे हैं, मेरा वचन दिया हुआ पिता कहता है तू बिल्कुल शादी करेगा, नहीं तो मैं माँ आत्महत्या कर लूंगा, तूने शादी नहीं की तो मेरा मरे हुए का मुंह देखेगा। अभी हमारे पास आते हैं लोग, बोलते हैं कि हमने जहां रिश्ता कर दिया तुम्हें करनी ही पड़ेगी, अपने बेटी पर या अपने बेटे पर जोर डालते हैं।
फिर कहना मन्ना, कहना मन्ना बनता। हाँ जी,
आज भी ऐसे माता पिता हैं। अब चक्रपाणी महाराज के ऊपर साढ़े सात आठ सौ साल हो गए, पहले भी उनके साथ यही हुआ, आज भी यही हो रहा है, आगे भी जाकर यही कुछ होगा। हजारों सालों से ये तो चलता आ रहा है। अब चक्रपाणी महाराज क्या करें, शादी तो करनी पड़ेगी।
पीढ़ी चलती आई ना।
ओ, ये सब चलता जा रहा है, संसार ऐसे ही चलता है। अब चलते हैं लीला नंबर दस, विवाहो स्वीकार।
साहा महीने अवस्थान। अब चाकन में उनकी शादी पक्की हो गई। मामा को बोला अगर शादी करो, ये मामा की बेटी से ही शायद शादी है, देखते हैं किसके साथ हुई है। सर्वत ने म्हणितले, श्री चक्रधर महाराज ने कहा, मग गाड़े गोड़े वरहाड़े निसी चाकना पावले। शादी की तैयारी होने पर बैलगाड़ी घोड़े पर बैठकर बारात के सही श्री चक्रपाणी महाराज चाकन चले गए।
बैलगाड़ी में बैठ के।
अब बैलगाड़ी में जाए ना तो बसें थोड़ी आएंगी। आजकल तो बसें आती हैं, अब तो बसें थोड़ी थी। कमाल होगी, आप भी कैसी बातें करते हैं। बैलगाड़ी पे सवारियां जाएंगी लोग अब धीरे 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 उस जमाने में। हंस रहे हो आप, बैलगाड़ी पे गए। अभी बैलगाड़ी चलती थी तब, आजकल तो कारें जाती हैं, बसें जाती हैं,
नहीं आजकल
नहीं जहाज बी जा दे अजकल ज्हाजै बी जा दे ज्हाजैं बी जा दे लोक अजकल।
हवाई जहाज में भी जाते हैं लोग। <laughs> तो अब चलते हैं भाई शादी पे जान ले तो हमारे को चक्रपाणी महाराज की। फिर गाड़े घोड़े लगन की, अब शादी की तैयारी होने के बाद सब बारात वगैरह लेकर, वराड़ लेकर सब चाकन पहुंच गए। मग चक्रपाणी रावला रत्न जड़ित बासिंग गला छंदास बाहुभूषणे मुद्रिक पुष्पमाला अंगी चंदन केशरू चर्चिला ऐसे परी नौवर परी नौवर कला बांध ली। चक्रपाणी महाराज जी की शादी हो रही है तो उसके सब शादी की तैयारियों का वर्णन आ रहा है। क्या क्या किया है चक्रपाणी महाराज जी को। रतन जड़ित बासिंग, वो जाके डालते हैं ना ऐसे सेहरा, वो रत्नों
हाँ हाँ।
ਹਾਂਜੀ ਫੇਰ
का बना हुआ जैसे लटकाते हैं। जहाँ महाराष्ट्र में ऐसे ही होता है, पंजाब में ऐसे लंबा लंबा सा होता है। गले चैन, गले में माला डाली सोने की, बाहुभूषण हाथों पर भी आभूषण डाले, अंगूठियां डाली, फूलों के हार डाले, अंग को सारे शरीर को चंदन और केसर लगाया। इस प्रकार से नवर देव की, नवरा यानी क्या बोलते हैं दुल्हा की नवर कला सजली, उसको सजाया गया। चक्रपाणी महाराज जी को पूरा सजाया गया। ठीक है जी,
ਸੁੰਦਰ ਵੀ ਬੜੇ ਸੀ।
हाँ सुंदर भी थे, अब दूल्हे में और सुंदर लग रहे होंगे। देखो ईश्वर अवतार भी शादी कर रहे हैं, हंस रहे हो आप। तो ईश्वर अवतार विवाह नहीं कर सकते क्या?
नहीं हम खुश नहीं होगी उनकी शादी हो रही है।
अच्छा कृष्ण महाराज ने किया,
हमने तो आपसे मिठाई खानी है।
मेरे से मिठाई खानी है क्यों?
ਉਹ ਵੀ ਬਰਾਤ ਨਾਲ ਵੀ
शादी हो रही है।
चक्रपाणी महाराज की शादी हुई है
ਬਰਾਤ ਨਹੀਂ ਬਰਾਤ ਨਾਲ ਵੀ ਜਾਣਾ।
शादी हो रही है।
तो मैंने शादी में गया नहीं ना, चल खिला देंगे मिठाई आपको।
नहीं।
मेरे से मिठाई खाओगे, शादी तो उनकी हुई है, तो मैं करवा रहा हूं।
नहीं शादी आप करवा रहे हैं।
अरे बस करो, चलो आगे चलते हैं। ये तो माइयां हंसती रहती हैं। कितनी खुशी हो रही है चक्रपाणी महाराज की शादी हो रही है।
सच्ची बात है।
देखो श्री कृष्ण महाराज की रुक्मिणी से शादी हुई, श्री चक्रपाणी महाराज जी से कमलाईसा से किससे शादी हुई वो आएगा नाम आगे। और श्री गोविंद प्रभु महाराज ने शादी करने की सोची तो तीन दिन बारात चलती रही, वहां पे सब सजावट हुई, बाद में कहते मैंने शादी नहीं करनी।
ए, ये बात हुई।
हाँ जी, गोविंद प्रभु महाराज ने भी बोला था।
हाँ।
उस लड़की ने दोबारा शादी नहीं की।
अच्छा।
एक ब्राह्मण ने कहा गोविंद प्रभु महाराज शादी करता मैं अपनी बेटी देता हूं।
हाँ।
उस लड़की ने दोबारा शादी नहीं की।
पर वो बहुत अच्छी थी इसका मतलब।
हमारी प्रति तो महादाईसा ने वहां दबले गाए।
अच्छा।
अब श्री चक्रधर महाराज ने हंस राजा से विवाह किया, उसके पास रहे।
हाँ। हाँ।
तो ईश्वर अवतार श्री दत्तात्रेय महाराज ने शादी वादी कुछ नहीं की, उनका काम जरा अलग है, है?
हाँ।
वो कड़क काम है उनका।
हाँ, करेक्ट।
बाकी चारों अवतारों का देखो सब कुछ मिलता जुलता ही है।
हाँ।
चलो ये, ये चक दत्तात्रेय महाराज इस शादी वादी के चक्कर में नहीं आया, वो ऋषि वेश था, वो जरा बड़े बड़े काम है उनके सृष्टि के,
ਇਹਨਾਂ ਇਹ ਇਸ ਲਾਈਨ ਚ ਆਏ ਹੀ ਨਹੀਂ। हाँ। हाँ अभी क्या लाइन
वो अलग ही रहते हैं ना, वो किसी नाल संपर्क में नहीं आते थे, संपर्क में नहीं आते थे।
वो, वो अलग अवतार हैं। और बाकी अवतार देखो चारों के चारों श्री कृष्ण महाराज, हाँ जी,
ਚਾਰੋਂ ਯੁੱਗੋਂ ਦਾ ਚਾਰੋਂ ਯੁੱਗੋਂ ਦਾ ਅਵਤਾਰ ਚਾਰ ਯੁੱਗ ਦਾ।
हम्म।
वो अवतार अलग है दत्त बाबा। और देखो चक्रपाणि महाराज के भी दो दो माता पिता कृष्ण भगवान के, सब कितने सिमिलैरिटीज हैं बाकी चार अवतारों में दत्त बाबा को छोड़कर। दत्त बाबा एक जबरदस्त, उनको तो रेडी एंड तैयार वाले सॉलिड बेस्ट जीव चाहिए। और ये सब बचा देखो बेचारे क्या, ये अवतार देखो पूरी दुनिया के अंदर आकर सब दुनिया के रीति रिवाज फॉलो करते हुए भी परमेश्वर का कार्य कर रहे हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। हम्म, ऐसे परी नवर परी नवर करा बांध लिया। ऐसे ऐसे चक्रपाणि महाराज जी दुल्ले सज गए, दुल्ले का चेहरा सुहाना लगता है, गाना भी है ना ऐसा। ते देखत खेवो वेद उपजे, ऐसी वेदवंती। <laughs> उनको देखते ही आकर्षण होता था, ऐसे सुंदर आकर्षण वाले श्री चक्रपाणि महाराज दूल्हे के वेश में लग रहे थे। जया आव्या वीची दृष्टि पड़े ते परते सरे चिना। जिस व्यक्ति की दृष्टि उनकी तरफ जाती थी वो जया अव्यावरी, जिस शरीर के अंग पर, माथे पर गई तो माथा देखता था, चेहरे पर गई तो चेहरा, बाजू पे गई तो बाजू, हाथों पे गई तो, यानी उनके जिस भी शरीर के अंग पर नजर जाती थी वहां से हटाने का मन ही नहीं करता था।
ਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ।
ऐसा वेद उन्होंने स्वीकार किया शादी के समय। मग मंगल वाद्याचे गजरे मंत्रोच्चारे विवाह जाला। फिर मंगल वाद्यों के गजर में मंत्रोच्चार के साथ श्री चक्रपाणि महाराज जी का विवाह जब हो गया। मग दूसरा दी रौळाचे सासू सासुरे कमल नायक कमलाई से साड़े विस्तारीले। फिर दूसरे दिन चक्रपाणि महाराज के सास और ससुर, उनका नाम था कमल नायक और कमलाइसा। क्या था?
तो
कमल नायक और कमलाइसा। ये कमल नायक इनके मामा ही हैं शायद, हाँ ये आएगा अभी। हाँ, कमल नायक उनके मामा है, मामा की बेटी से शादी होती है। आज भी मैंने केसेस देखे हैं कि मामा की बेटी से शादी होती है।
मगर इनकी शादी मामा की बेटी से।
मामा की बेटी से हुई, चक्रपाणि महाराज के मामा की बेटी थी, कमल नायक की बेटी।
ਇਹ ਕਿਸਮ ਦੀ ਭੈਣ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਫਿਰ।
नहीं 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 तो बदल जाता है। मैंने भी केसेस देखे हैं मामा की बेटी से शादी होते हुए।
साढ़ा इंज पता नहीं होंदी
नहीं है है होता है होता है।
साढ़ा नहीं
मैंने देखे दो केसेस हैं मेरे पास।
वैसे एक गल देखो ना बाहर
ਕੋਈ ਹੋਏਗੀ ਵੈਸੇ ਵੀ।
वो बदल जाता है ना, बेटी मध्य चलेगी तो हो जाता है, तो वो अलग कुल चले गया,
अलग उस कुल विच है वो अलग कुल नहीं है
साढ़े कन्नै नहीं होंदी।
ऐसा होता है। वो बेटी चलेगी दूसरे कुल में तो अलग होता है।
पर होया पॉसिबल
ਦੇਖੋ ਨਾ ਮਾਮਾ ਦੀ ਬੇਟੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮਾਮਾ ਹੋਇਆ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਭਰਾ ਦਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਨਾ।
चलता है भाई जी,
एह् हाँ ये वो ये वो नीचे ओह् आदा नीचे बिच साढ़े बिच नहीं ना साढ़े सब किश होआ दा हून कोई फर्क गै नहीं।
हो जाता है, होता है होता है होता है। चलिए आगे चलिए, चलो मामा की बेटी से शादी हुई, बात खत्म हो गई।
ਚਲੋ।
सारंग पंडित की शादी मामा के बेटी से हुई थी, ऐसे थोड़ी होता है। रिश्तेदारी में शादी करते ना पहचान में, तो ये पॉसिबल है।
हम्म
जो गणपत आपे थे वो भी उनके मामा थे, ससुर भी थे। यहां पर भी उनके मामा हैं और ससुर हैं। ब्राह्मणों में शायद ऐसा कुछ होगा रिवाज। आगे देखते हैं, चलिए। मग दूसरा दिन राहुलांचे सासू सासुरे, चक्रपाणी माई के सासू ससुरे कमल नायक और कमलाइसा साड़े विस्तारी ले। साड़े विस्तार ले मतलब अपने बेटी को, वधू को वस्त्र अलंकार अर्पण करने की विधि करते हुए उन्होंने, यानी अगले दिन वो दहेज या दहाज बोलते हैं या जो भी देते हैं, कपड़ा कपड़ा गहना दहेज बोलते हैं या जो भी बोलते हैं पंजाब में, इधर नॉर्थ इंडिया में कुछ देते हैं, अब उनको कपड़ा लत्ता दिए।
हम्म हम्म।
अहोरे सी गावा याव्या मुहूर्त नाही, ओहरे सी गावा याव्या मुहूर्त नाही। हाँ, फिर अगले दिन वधू वर के तरफ से एक दूसरे को वस्त्र अलंकार, साड़ियां लुगड़े देकर खाने का कार्यक्रम हुआ। नवरदेव नवरीला फलटणला जाण्यासाठी मुहूर्त नव्हता, यानी लड़के और लड़की के लिए फलटण जाने का मुहूर्त नहीं था। अब क्या करेंगे जी? मनोनी राउला साहा मास तेथची वस्ती जाली। फिर श्री चक्रपाणी महाराज छह महीने चाकन में रहे, शादी होकर वहीं रहे, वापस घर नहीं गए। मग चक्रपाणी राहुल कार्तिक वद्य नष्ट चंद्र पाट मोरे करुणी फले ठाना सी बीजे केले। फिर चक्रपाणी महाराज छह महीने चाकन में रहे। बाद में चक्र महाराज कार्तिक वद्य नष्ट चंद्र पाट मोरे कर कर फलटण को वापस गए। तब तक अपने सास ससुर मामा मामी के घर में ही रहे। ऐसे श्री चक्रपाणी महाराज की शादी हुई। ब, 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 न, क्या दूल्हा दुल्हन वहां रह गए, नौवारा नौरी, बाकी सब चले गए बाराती। वो थोड़ी छह महीने बैठकर खाना खाएंगे वहां पर। <laughs>
ਸਹੁਰਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਹੀ ਰਹੇ 6 ਮਹੀਨੇ।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, मामा के घर में, ससुर घर में रहे। ऐसे श्री चक्रपाणी महाराज जी का विवाह हुआ।
वैसे ये भी अच्छी गल।
आप लोगों ने पहली बार सुना, मैंने भी पहली बार पढ़ा कि चक्रपाणी महाराज की शादी कैसे हुई। चलो हंसी मजाक, लेकिन इसमें एक बात सोचने को देखो, सीधा चक्रपाणी कृष्ण महाराज ने रुक्मिणी माता से शादी की, रुक्मिणी स्वयंवर।
कितना सुंदर है वो रुक्मिणी स्वयंवर, 25-24 अध्याय दुनिया पारायण करती है, शादी जिनकी नहीं होती वो पाठ करते हैं। श्री चक्रपाणी महाराज ने शादी की, उसका वर्णन देखा। श्री गोविंद प्रभु महाराज की शादी के लिए सोचा तो महादाइसा ने दवले बनाए, सब तैयारियां हुई और श्री चक्रधर स्वामी ने हंस राजा से शादी की। ऐसे देखो हमारे चार अवतारों की सिमिलैरिटी कितनी है। श्री दत्त बाबा बिल्कुल अलग हैं। यहाँ पर हम इस वीडियो नंबर 14 को संपूर्ण करते हैं। लीला नंबर 8 और 9 पूरी हुई। हम्म, आठ मिनट देख लो कौन कौन सी हुई। 9 और 10 पूरी हुई यहाँ पर। श्री चक्रधर स्वामी की जय, दंडवत हो।